आज सुभे से हम सब देख रहे हैं आम आदमी पार्टी के सरकार में मंत्री हैं उन्होंने ना केवल सभी हिंदूओं की भावनाओं को आहत किया है बलकि राष्ट्र की अखंडता पे भी एक गहरा प्रहार किया है बड़े भारी मन से ये प्रेस्वार्टा हम लोग कर रहे हैं और सबसे पहले ये कहेंगे आम आदमी पार्टी के मंत्री वरिष्ट नेता ये सब जो व्यक्तव्वे देते हैं जो हिंदूओं की भावनाओं को आहत करते हैं ये अरविंद केजरिवाल जी आपके ही कहने पे होता है और अरविंद केजरिवाल जी एक वीडियो में इस पश्ट सुना जा सकता है कहा जा रहा है और आपके मंत्री की उपस्तिती में कहा जा रहा है वो स्वैम बोल रहे हैं मैं ब्रह्मा विश्णु महेश को कभी इश्वर नहीं मानूंगा नाहीं उनकी पूजा करूंगा मैं राम और कृष्ण को इश्वर नहीं मानूंगा नाहीं उनकी कभी पूजा करूंगा इस तरह के जो शब्द बोले जा रहे हैं ये इस पश्ट कर देता है अर्विंद केजरिवाल जी आपको हिंदु धर्म से और हिंदु धर्म के जो अनुवाई हैं उनसे किस तरह से नफरत है वोट की खातिर अर्विंद केजरिवाल जी आप कितना गिरेंगे अर्विंद केजरिवाल जी ये समय है जब आपको हम याद दिलाएंगे आपने सम्विधान की शबत ली है उस शबत में ये आपकी सम्विधानिक जिम्मेदारी है कि आप सुहार्द को बढ़ाएंगे देश की अखंडता को और मच्बूत करेंगे लेकिन हो क्या रहा है चुनाव को देखते हुए वोट बैंक को साधने के लिए अर्विंद केजरिवाल जी के इशारे पर हिंदूओं की भावनाओं को अहत किया जाता है वो भी अहत एक मंत्री करता है जिसका सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट है अर्विंद केजरिवाल जी बहुत दुख होता है ये कहते हुए भी कि आप चुनाव में चुनावी हिंदू बन जाते हैं बहरूपिये बन जाते हैं मुझे याद आता है हनुमान चालिसे का पार्ट कर रहे थे आप जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै कपीस्ति हो लोकु जागर राम दूत अत्रित भल्दामा अंजनी पुद्पवंसुत नामा चुनाव खतम हिंदूओं को वोडबांग समझते हैं उनकी भावनाओं को आहत करने का काम खुदी करवाते हैं अगर आपकी याददास चली गई हो तो ये तस्वीर लेके आया हूँ देखिए किस तरह से तब तो मंदिर जा रहे थे और अब चुप्पी साधी हुई है और इनका इतिहास निका लें हर भारतिये हिंदु चाहता था एउद्ध्या में भवे रामंदिर बने अर्विंद केजडिवाल की सोच ये थी कि एउद्ध्या में भवे रामंदिर नहीं बनना चाहिए जब बनने लगा तो गिर्गिटान की तरह सबसे आगे खड़े हो गए रंग बदल लिये कहने लगे ये ठीकी हो रहा है जब भारतिय जंता पार्टी ने हमेशा ये सुनिश्चित किया कि किस तरह से कश्मीरी पंडितों को उनका हग मिले नौक्रियाल मिले और एक फिल्म आई तो यही अरविंद केजरिवाल इतनी नफरत करते हैं हिंदूों से कहते हैं ये जूटी फिल्म है हिंदू प्रताणित नहीं हुआ आज इस मंच से ये कहना जरूरी है अरविंद केजरिवाल जी आपने संविधान को तार-तार किया है हर उस हिंदू की भावना को आपने अहग किया है जो ये मानता है कि उसके रोम रोम में भगवान रम्मा विश्णु महेश भगवान राम भगवान क्रिश्ण का अंच है और आपको पूरे भारत से कान पकड़ कर माफी माननी चाहिए और यदि आप ऐसा नहीं करते बड़ी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ हिंदू समाज बहुत सही शुडू है लेकिन अपने इश्ट अपने इश्वर और भगवान का अपमान कता ही सहन नहीं करेगा हम ये भी मांग करते हैं कि आप ऐसे मंतरी को जो नफरत फिला रहा है जो दंगे कराना चाहता है आपके इशारे पर तुरंट बर्खास्ट करें जो शबत आपने ली है समविधान की समय आ गया है आप अगनी परीक्षा दें आप दिखाएं कि आप समविधान का पालन ही नहीं करेंगे भलकी ऐसे मंतरी को भी बर्खास्ट करेंगे जो समाज में जहर उगलता है और अगर आपने माफी नहीं माँगी और अगर आपने ऐसे मंतरी को बर्खास्ट नहीं किया तो एक ही निश्कर्श है शब्द मंतरी के हो सकते हैं लेकिन ये जहरीली सोच और निर्देश अर्विंद केजरिवाल का है और केवल दिल्ली की नहीं भारत की जंता आपकी इट से इट बजा देगी अर्विंद केजरिवाल जी ये कहना गलत नहीं होगा अर्विंद केजरिवाल की आप है ये रोज करता पाप है हिंदूों को गाली इसका जाप है हम सब के लिए ये अभी शाप है और मैं एक बात और कह दूँ आप केवल नफरत फिलाते हैं जहर उगलते हैं ये देश कानून से चलता है कानून के तहट भारती जंता पार्टी हर वो कबम उठाएगी जो देश में और दिल्ली में सबी धर्मों के अनुवाईयों के बीच में हर नागरिक के बीच में सुहार्थ बना रहे हैं जो क्रत आपने करवाई है अरविन के जिवाल जी ये दंडनिये हैं ये एक अपराद है क्योंकि आप दो समुदायों के बीच में नफरत फिलाने का कारे कर रहे हैं मैं समझता हूँ जब भारतिय जन्ता पार्टी जिम्मेदारी से कोई मुद्दा उठाती है तो उसको निशकर्ष पे ले के जाती है जो अरविन केजडिवाल जी आपने जहर उगला है ये एक काला अध्याय की तरह याद किया जाएगा और आपको जन्ता माफ नहीं करेगी धन्यवाद कोई प्रश्टों हो तो आप लोग पूछ सकते हैं as I said earlier all steps required to ensure that peace tranquillity brotherhood remains intact not just in Delhi but in India will be taken by the bharatiya jananta party today is not a voluntary act it is the responsibility फ्ट्रवेश्यून्ता पार्टी तो रुच्छ जुच इए टेजिसन अव ठीजिज कॉट्टिव रुच्टिव जुच्टिव टेम जुच्टिख लगल पोलिट को जुच्टिव टो एंशर अर्विंद केज रिवाल तो नौट तू जुच्टिव वेनम अगांस भीनु कम and is not able to disturb peace, tranquility and brotherhood that prevails in our country and especially in Delhi. एक बात जरूर कहूंगा, चुनाव अपनी जगा है, विचारदाराएं अपनी जगा है, लेकिन एक धर्म विशेश के प्रती, इस तरह के कृत्त करना, जहर उगलना, दंगा भड़काने का प्रयास करना, और इस प्रेसवारता के बाद, जनता की ताकत देखकर अगर कोई डरेगा, तो वो अर्विंद केजरिवाल है, कानून के सामने, अर्विंद केजरिवाल, और उसकी स्थामपरदाईक पार्टी को जुकना होगा, वो बहुत छोटी है, देखिए, भारती जनता पार्टी के, राश्ट्र प्रवक्ता होने के नाते हैं, मैं एक बात कहूंगा, जब आप किसी एक धन्विशेश के प्रती जहर उगलने लगें, तो आप सम्विधान को भी खंडित कर रहें हैं, और अपनी जिम्मेदारी का निर्वाहन नहीं कर रहें, और जब ये मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल के इशारे पर एक मंत्री करें, तो ये और जहरीला और गंभीर हो जाता है, और इसी लिए, और भारती जनता पार्टी जनता पार्टी जैसा मैंने आप से कहा, इस देश का कानून इतना बजबूत है, कि इन जहर उगलने वाले अर्विंद केजरिवाल को उसके सामने जुकना भी होगा, माफी भी माँगनी होगी और मंत्री को बर्खास्ट भी करना होगा, देखिए, आप जिस मंत्री का नाम ले रही हैं, वो केवल एक कट पुतली है, कट पुतली, उसकी जो डोर है, जो असली नफरती है भारतिय राजनिती में, जो भवे राम मंदिर के निर्माण का विरोध करता है, चुनाव आने पे चुनावी हिंदू बन जाता है, लेकिन उसके बाद, उसी के इशारे पर, ये सारी कट पुतलीया काम कर रही हैं, और इसी लिए, ये जो हमने सवाल पूछा है, यो मांग करी है, ये अर्विंद केजरिवाल से करी है, और अगर 24 घंटे के अंदर, अर्विंद केजरिवाल जी, हमारी मांगे पूरी नहीं करते, हमारे सवालों के उत्तर नहीं देते, जंता से माफी नहीं मांगते, तो ये मान लिया जाएगा, कि ये सबी हंदुओं से कच्टर नफरत करते हैं कच्टर नफरत रन्ने बाद